जहिन साथियो, स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सेलेंटी यूटूब चैनल पे तो फाइनली यहाँ पर रेलवे की तरफ से एक नया नोटिपिकेसन देखने को मिल रहा है रेलविल फैक्टरी की तरफ से जी हाँ, यदि आप भी रेलवे में अप्रेंटी सिर्फ करना चाहते हैं तो आपके लिए सुनारा मौका है, ऐसा मौका आपको नहीं मिलेगा जिसकी अपिस्यल वेब साइट है www.rwapp.indianrailway.jobi.in इसकी अपिस्यल वेब साइट है, जहां से आप फार्म को अप्लाई कर पाएंगे फार्म को कैसे अप्लाई करना है, अप्लाई करने का क्या पर करिया है जल्दी आपको नेक्ट वीडियो में मिल जाएगा यहां पर आप इसकी notification का date भी देख सकते है 21-2023 को ये notification जारी किया गये और इसमें जो trade आपको देखने को मिले, काफी कम trade है लेकिन जो भी आप पर trade दिया गये यदि आप इन trade हो से IT complete कर रखा है तो आप इस फार्म को प्लाई कर पाएंगे पहला trade आपको देखने को मिलता है फीटर दूसरा trade आपको मसनिष्ट देखने को मिलता है तिसरा trade आपको mechanic motor vehicle देखने को मिलता है और पोर्त नमबर पे आपको turner देखने को मिलता है फाइप नमबर पे CNC programming come operator अताथ जो 36 COE ग्रूप के अंतरगत ITI के हैं इसके बाद यहाँ पर आपको 6 नमबर पे electrician trade देखने को मिल जाती है और 7 नमबर पे electronic mechanic देखने को मिल जाती है तोटल यहाँ पर पोश्ट की बात करें तो यहाँ पर आप इसको जूम कीजिए और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक 100 बाद बे टोटल यहाँ पर आपको seat देखने को मिल रही है जिसमें All India के candidate farm को apply कर पाएंगे मतलब कि आप किसी भी राज के रहने वाले यदि आप रेलो में apprenticeship भरना चाहते हैं तो इस समय आपके लिए सुनारा मौका है ऐसा मौका नहीं मिलेगा नीचे आप आईए स्क्रॉल करते हैं तो आपको इसके बारे में कुछ अधर जनकारी जैसे कि कितने उम्र के चाहतर इस फान को apply कर पाएंगे इसके बारे में इन्होंने जनकारी दे रखी है तो age limit यहाँ पर जो रखा गए उसके नीचे साब पर लिखा गया the candidate should have complete 15 year and should not have complete 24 कहने का मतलब यह कि 15 से 24 वेर्ज के जो चाहतर हैं वो लोग इस फान को apply कर पाएंगे लेकिन एक चीज़ का ध्याने कियेगा जो चाहतर SST के अंतरगत आते हैं उनके लिए 5 वर्स की चूटे और जो चाहतर OBC के अंतरगत आते हैं उनके लिए हाँ पर 3 साल की चूट रखी गई है तो जो भी चाहतर इस कटिगरी के अंतरगत आ रहे हैं अपना यहाँ पर जो भी यहाँ पर चूट दिया जा रहे है उसको मिला लिजेगा और इसमें जो अपलाई कर पाएंगे चाहतर ध्यान रिखेगा जो चाहतर NCBT से ITI किये हैं वही लोग फार्न को अपलाई कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर जो मांगा गया National Council for Vocational Training का ही Certificate मांगा गया SCBT का यहाँ पर Certificate नहीं मांगा गया है तो NCBT वाले ही केवल फार्न को अपलाई कर पाएंगे निचे आप आएंगे स्क्रॉल करते वे तो आपको इसके बार में कुछ अधर जनकारी देखने को मिल जाते हैं जैसी कि इसमें stipend कितना दिया जाएगा अतात जो आपको training के दोरान जो payment दिया जाता है वितिका के रुप में वो कितना दिया जाएगा तो देखिए यहाँ पर trade wise उन्होंने जनकारी दे रखिए यदि आपने feature trade से या मसनिष्ट या mechanic motor vehicle या turner या electrician या electronic mechanic से यदि आपने IT कर रखा है तो आपको 12,211 रुपे पर मंत दिया जाएगा और यदि आपने CNC, programming operator या other के अंतरगत आपके हैं तो आपको यहाँ पर 10,899 रुपे परमत देने की बात कही गई है कैसे farm को apply करना है तो देखिए तिसरे नंबर में इनोंने पूरी जनकार यहाँ पर दे रखिए कि इसमें जो छातर farm को apply करना चाहते है सबसे पहले आपको इसकी official website पे जाना है जो की www.rwappandiarailway.jobi.in की जो इसकी official website है वहाँ से आपको farm को apply करना है तो farm apply करने से पहले आप एक चीच का ध्यान लिकेगा आपको सबसे पहले अपने CNC की official website पे registration करना होगा यदि आपने registration नहीं किया है registration करना आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो के description में मैं आपको link दे दूँगा उस वीडियो पे click करके असानी से आप mobile के द्वारा भी registration कर पाएंगे तो registration आप कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर बात करें fees payment की तो ध्याने कियेगा जो candidate यहाँ पर farm को apply करें तो इस चीज़ को आप note का लिजिएगा निचे आप आएंगे scroll करते वे तो farm बरते समय यहाँ पर कितने केवी का जो आपका photo लगने वाला है और यहाँ पर क्या कहा है यहाँ पर qualification के साथ आपका यहाँ पर जो document लगने वाला है इसकी जनकारी इन्होंने दे रखी है तो जो महत पूर्ण है इसमें आपका यही है दस्वी का यहाँ पर मरसीट और यहाँ पर certificate आपका लगने वाला है और दस्वी में कम से कम आपका जो होना चाहिए पचास परसेंटेज मार्क होना चाहिए इसको भी आप ध्याने किएगा इसके बाद B नंबर में कहा जा रहा है कि NTC certificate आपके पास होना चाहिए अताथ National Trade certificate आपके पास होना चाहिए वो भी आपका NCBT से होना चाहिए और जो मैंने आपको उपर trade बता है 2022-2023 रखा गया है तो काफी नजदीक date है आप इससे पहले form को apply कीजेगा नई तो इसकी जो तीती है समाप तो हो जाएगी हलाकि यहाँ पर इसका जो date है काफी हाँ पर नजदीक आ चुका है तो आप form को apply के लिजेगा और कोई भी आपको अधर जनकारी चीए तो comment box में पूछ लीजेगा अब यहाँ पर बात करते है selection किस तरह होने वाला है exam होगा की merit होगा तो यह जो आपका selection होने वाला है merit पर होने वाला है तो कि इसमें साब तोर पर लिखा गया जो इसमें जो आपका selection होगा the selection आप candidates will be made up the basis of merit list prepared कहने का मतलब यह जो इसमें चाहतर फांट को apply करेंगे उनका जो यहाँ पर selection होने वाला है वो merit पर तयार किया जाएगा percentage पर आपका होने वाला है तो यहाँ पर merit पर आपका एक्जाम होगा merit पर आपका होगा यहाँ पर selection किसी भी तरह का आपका एक्जाम और नहीं interview होने वाला है